तो दोस्तो चलिए आप हम लोग सुरू करते हैं इनाधर बुक review जो आपका physics का प्रान बायू है आर्फकन वेबर का review हम लोग आज करने वाले है तो चलिए शुरू करते हैं आप लोग जैसके देख सकते हैं स्क्रिन में जो mathematical methods का सांदार और आला दर्जी का किताब है, यह जो आफकान वेवार का बुक है, यह 8 के 10 के बराबर तो नहीं कह सकते, पर उससे थोड़ा सा कम, 1 cm only, 1 cm कम, इसका लिंध है, और यह बहुत ही बैतरीन इन किताब है, जैसे कि आप लोग चानते है, किसी किसी स्टूडेंट को, बहु इसमें कर सकते है, यह सीखना चाते है, जो स्टूडेंट अद kidding-to-ruler को सीखना चाता है, इसको कुछ करना है, मतरब एक numerical दिया हो है, मैंज मैं, उसको solve करना है, तुसको solve करने का जो trick से techniques चेड़े के लिए बना हुआ है इसके लिए आप परफेक्ट बॉक चूज किया है यह book main to advance के लिए है, basic to main के लिए HK10 is better, और MSC entrance में, इंडिया में सारे MSC entrance जो होता है, basically JSTOR T4 को छोड़कर, जो Integrate PhD में focus करता है, उसको छोड़कर सारे MSC entrance में HK10 is sufficient book, जो question पूछा जाता है, वो main level का question पूछा जाता है, basically जो IIT, Jam, TU, BHU, ऐसा MSC entrance exam है, इसमें main का question बहुत जो JST नहीं देना चाता है, जो T4 नहीं देना चाता है, मतलब देना चाता है, पर ऐसा नहीं कि interview world में 100 ही बाना है, ऐसा मतलब नहीं होना चाहिए दिमाग में, कि सारे geometrical interpretation में math को समझना है, फ्यूर feature space को apply करना है, ऐसा बिल्कूल भी नहीं होना चाहिए, अगर हो ऐसा type का mindset है, तो आप आफ करनो विबार को पढ़िए, यह बहुत ही बैतरीन और आले दर्जे के book है, मैं जैसे कि पहले में बता दिया हूँ, ठीक है, उसमें 1 cm length कम है H-10 से, और इसमें क्या-क्या च इसमें बूलता है एक बात है, चोटा चीज बड़े धामगा, यह ऐसा book है, इसमें बहुत concept को clear कर दिया गया है, जो आपके teacher भी नहीं करते है, जो student पढ़ा को है, पढ़ा को मतलती है, जो student बहुत जादा theory में सोचने में time को spend करता है, वो student के लिए आफ कान वेबार की book एक अम रिच जासा है, ठीक है, तो इसमें में 2 cm, 1-2 cm का इसका width है, इसके 10 से थोड़ा सा कम है, और इसका weight है, जासे का आप देख सकते हैं, इसका weight 1.576 मतलब, 1.6 kg approximate इसका weight है, जादा weight भी नहीं है, इसके 10 का लगबग 1.78 होगा, जाभी ठीक से पता नहीं है, पर 1.6 approximate इसका भर-भर के information रहेगा, पर ये student से connectivity प्यादा करना चाहता है, और इसका जो, मतलब, जो दिखाने का quality है, इसको एक unique mindset create करता है, देखो कि पहली ही page में ये formula sheet provide करता है, ये formula sheet है, बहुत ज्यादा formula sheet है, और ये आपको लगएगा, BSC, MSC, PhD तक ये बहुत helpful formula sheet है, मतलब, ये तो आकर मुझे पढ़ो, इसी लिए पहली page में इसको इसने formula sheet मतलब formula के दिए, देखो भाई, ये सब formula तुमको आना चाहिए, आपको basic चीज है, इस book के लिए basic चीज है, पर age के दरस के लिए basic नहीं था, तो इसी में मैंने बोला कि mid range to advanced level तक student को target करता है basically, ठीक है, इसमें कोई अगर basic student हो, आपका दिल है, पढ़ने में प्यार करते हो, आप theory person को बहुत ज़्यादा प्यार करते हो, तो इसमें कोई minor नहीं रखता कि कौन सा brand का book है, कौन सा चीज का book है, कौन सा tag लगा हुआ है उसमें, अगर आप प्यार करते हो theory को, तो आप ये कर सकते हो, जैसे कि सब इसमें लिखा हुआ है, mathematical methods for physicist, इसमें लिखा हुआ है, mathematical methods for physicist, इसमें लिख दिया गया है, physicist कुछ नहीं होता है, अब student हो, आपके लिए book free farewell है, बस खतम, फिर इसमें जो तीनों writer की नाम लिखा हुआ है, फिर पहले number, Alfkar, फिर waiver, ऐसा नहीं है, कि Harry's book है, Harry's का जो नाम है, वो आले दर्जी के teacher है, इसके बाद हम लोग देखना चाहेंगे, इसका content कितना page में रहता है, जैसके आप लोग देख सकते है, इसका content है mathematical, preliminaries जो पहले basic knowledge था, मैंने बोला था, हीचके दास का concept है, मतलब जो आप लोग सीख के आये हो, और OJIS, और OJIS, सारी के सारे 122 page तक है, physics के लिए बहुत ही ज्यादा importance दिया गया है, इसमें physics का example है, इसको कर दिया गया है, मतलब हर एक chapter में physics का जो जो मतलब लगेगा, मैं अभी दखाऊंगा, आभी आप example रहेंगे, तो आप चौक जाएंगे कि कैसे mathematical methods का book writer है, कैसे सोच सकता है, हम लोग electronics में क्या पढ़ रहे तो ये क्या करता है, ये जो book है, इसमें ओही question, आप लोग सोचेंगे कि मैं teacher को जाकर पूछूँगा, EMP teacher को पूछूँगा, सेरी कैसे कि आपने, ये कैसे हो गया, मैं solve नहीं कर पा रहा हूँ, आप की तरह मैं सोच नहीं पा रहा हूँ, तो इसलिए ये जब differential questions का chapter आएग उसमें example में, ओही जो EMP वाला question है, और इसमें आपको बताएगा, देखो बेटा, ये ऐसे सूचा जा सकता है, इसको ऐसे आगर तुम सोचे, तो ये कामदाएक है, ऐसा type का mindset बोला मैंने है, ये बहुत ही bettering book है, इसको आप ले सकते है, और प्लीज आप लोग, जो 90% student लोग और माइनस करके देख लीजिए, हार एक chapter के लाग बग 50, 60, 40, 45, ये page रहेगा, sequence में रहेगा, तो इसके बाद हम लोग आते है, अब देख लीजिए, पेज कम नहीं है, 1181, मतलब इसमें last page 1181 है, इसमें थोड़ा सा student के लिए लिए लिखा होगा है, अब मैं पढ़ना नहीं आप यूज करने के लिए तो ये कोई टूल्स नहीं है, ये टूल्स है, टूल्स बनेगा, आपका टूल्स बनेगा, जब इसका सारे जो थेोरिया होगा, आपके माइन में आएगा, तब ये टूल रहेगा, अभी तो आपके लिए बुक है, जब तक आप student रहेंगे, ये आप पर ये कोई पाइदा नहीं होगा, अगर इसमें जो जैसा Mindset बनना होगा है, एक चीज को सोचने का से Mindset है, ओ अगर आप इसके जैसे Mindset नहीं बनाएंगे, जैसे Sandeep Ma istari बोलता एं, मतलब सैर क्या मोलता है कि मेरा मेरा मेरश माइळसेट उसमें करना होता है मतलब सैर जैसा है हम लोग गोश्चना होगा मतलब सोचना पड़ेगा तो है कि जो ऑ डिश्टी से हम लोग के जगद को छाइगे यह कह रहे हैं में ऐसा होगा, तो इस situation में भी ऐसा ही होगा, यह नहीं हो सकता है, आपको हर एक situation का answer खुद से मालूं करना पड़ेगा, खुद को सोचाना पड़ेगा, कि क्या ऐसा हो सकता है, possible है या नहीं है, अगर possible है, तो क्यों possible है, बहुत ज़्यादा ही मैं बोल दिया हूँ, और इससे सब्सक्राइब कीजिए, मैं तो मतलब साल में एक दो बार वीडियो फूस करता हूँ, मैं ऐसा रेगुलर रेटी नहीं रप्ता, तो, बट मैं कहतना चालता हूँ, लाइक तो कर सकते हैं, कॉमेंट दी कर सकते हैं, यह आपका मर्जी है, करेंगी जाना, ठीक है, चलिए, त तो यह हो जाएगा, यह ऐसा चीज नहीं है, इसको समझने के लिए आपको खुद कोई प्रयास करना पड़ेगा, यह इसमें बोला गया है, मैं ज्यादा नहीं पड़ूगा, क्योंकि वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगा, तो यह रहा है, इसमें और एक चीज बहुत ध्य अगर आप exercise इसका नहीं कर सकते है, इसका मतलब यह नहीं है कि आप नहीं कुछ सीखे हो, मतलब reading ही पड़े हो, time waste हुआ है, आप बहुत कुछ सीख जाए हो, जो example के mindset जो है, उसमें अगर 100 में से 10 भी आप लोग गें कर पाएगो, ओ आपके J stiffer के लिए 100% knowledge अब रहेगा interview को पर आप देखिए, इसमें 1.2.5 होने की वाजूद भी, RL circuit दिखा हुआ है, इसमें, example 7.2.5, RL circuit दिखा हुआ है, RL circuit में आप जब netpronics में पढ़ेंगे न, इसमें बहुती सांदार teacher है, पर मैंने देखा यह teacher था, जो आप लोग basically यह telegram group में video lecture मिल जाएगा आप लोगों इसमें एक teacher है, बहुती, मतलब एक overpower रहता है, बहुती संदार teacher है, जो भी उससे पड़ता है, इसका अब दिवाना हो जाता है, ऐसा type का चीज है, तो सैरी है, मैं हम नहीं है, फिर भी, जो सैर जो पढ़ाता है, RL circuit का, और वो same to same, चीज इसमें दिया गया है, सैर जो पढ इसमें जो सैर नुमेरिकल किया जगत करता है, और इस भूप में लिखा हुआ है, आप देख सकते है, RL circuit के लिए जो नुमेरिकल यूज किया गया है, जैसे कि आप लोगों को सीखना पड़ेगा, कि क्यासे हम लोगों इसको भी derivation की first word differential में यूज कर सकते हैं, आप लोगो और यह आप की student की student ने बहुत जादा होता है, कि साहस रहता है, कि मैंने जो बात बोला या teacher ने कुछ बात बोल दिया, तो ओ अपने दिल में लिए, कि मैं ऐसे कैसे कर सकता हूं, मैं इसको कहते दिखा हूंगा, यह जो चीज है, बहुत खथरनाक चीज है, आपको हाई, मैं आप लुकों को दिखा दिता हूं, यह देखिए, हुक्स लौ स्प्रिंग का भी इसमें, हैलेशन किया गया है, फिर हुक्स लौ के बाद आप यह देख सकते हैं, यह इचके दास में भी था, इंडेक्स मतलब क्या, आपको बोलेगा कि आप समाल लो किसी वाड, आप किसी concept क इसमें यूज होगा, इंडेक्स बहुत ही हेलफुल रहता है, जैसे कि आप फोल में सर्च करके time waste को अब लोग बहुत ही कम समय बहुत ज्यादा रिजार्ट आन सकते है फोन में, तो ऐसे ही type का है, dictionary के type index बहुत है इसको, इसके बात बारे मैं इससे में दिखाता हम आपको, आप यह देखिए, यह series and products की है, यह बहुत ही मतलब जादा काम आएगा, अगर आप किसी भी आचीज को करना चाते हैं मेरेकल को, यह series और products को याद रट लेना है, बस, overall मेरा जो experience है, आज़कान को लेकर, आगर आप जैटीफर देना चाते है, अगर आप नेट गेट के student है तो यह तो आपके लिए हाई है, वह तो छोड़िए, अगर आप नेट जैस्ट गेटीफर देना चाते हैं तो यह book आपके लिए एक अमरित जैसा दवा है, यह आप पढ़िए, पर कि कुछ समझ में आया या नहीं आया यह मत सोचिएगा, बस आप थोड़ा सा stick हो कर, थोड झाल weज मत सबस्ट कर तूस में आया यह मत सबस्टेश घटब